हाई अब्रिवन वेलकम तो डिश्टल जी के क्लासेज तो BPSC TRE 125 में आपको डॉक्मेंट सुधार करने का मौका दिया गया है अभी भी बहुत सारी लोगों को कन्फ्यूजन है कि क्या क्या चीज़े हम चेंज कर सकते हैं जैसे कि कुछ लोगों के नामों में मिस्टेक हो चुका है तो वो बोल रहे हैं कि हमने नाम वगरा जो है सही करा लिया है तो क्या वो वाला डॉक्मेंट सुप्रोड कर सकते हैं वही बाद BPSC के चेर्में जी का अतुल प्रसाजी का च्वीट आया और एक तरीके से वो आप सभी को डिरेक्शन दे रहे हैं निर्देश दे रहे हैं पहले इसे सारी चीज़े बता रहे हैं ताकि बाद में जो भी चीज़े होंगी उसके रिस्पॉंसिबिलिटी उसके जिम्मदारी आपकी होगी देखें BPSC 125 में इतना मौका मिला है यह बहुत ही एक अलगी बात है क्योंकि आप भी जानते हैं कि फॉर्म भरने के बास लेकर डॉकुमेंट्स तक इतना मौका कहीं पर भी नहीं दे जाता है किसी भी परिक्शा में बट फिर भी लोग इसका फाइदा उठा रहे हैं क्योंकि इनके पास तो सारा डेटा होगा ही आपका आपने पहले कौन सा डॉक्मेंट अप्लोड किया है और अभी आप प्रेजेंट में कौन सा कर रहे हैं जिन लोग ने डिलेट के डॉक्मेंट्स खरीदे हैं फरजी अप्लोड कर दिया बट सीटर तो आपका बीएट के बेस पे होगा तो ऐसे लोगों को भी ब्लैक लिस्ट किया जाएगा देखे सीधा सीधान का सबसे पहले ट्वीट में आपको बताती हूं इन्होंने ट्वीट करके यही जानकारी दी है कि आपको वन टू फाइफ में यह और क्यों सुधार करने का मौका मिला है सुधार इंद ने ट्सेंस के आपने 12 जेयर पे आपने graduation किया है डिलेट के जगह पे आपने किसी और का डॉकमेंट अप्लोड कर दिया है या seatatif तो यह है सुधार मतलब आपका miss हो गया है तो आप इसको कर सकते हो अदला बन्ली ए आपका नया दोनों होगा और जब हमें जरुवत होगी हम इसकी जाच भी करेंगे और ऐसे लोगों को बाहर भी कर दे जाएगा क्योंकि स्टार्टिंग से आप सुन रहे हैं फरजी वाड़ा चीजे बहुत चलती है सीटेड जैसे एक्जाम चल रहा है तो यहां पर तो नौकर कर देंगे ठीक है बेसिकली मेरा मतलब यह है कि आप में से बहुत सरे स्टूडेंट्स जो है और वो तो जैनूइल है उनके डॉक्मेंट्स भी ओरिजनल है कुछ लोगों को छोड़ कर ठीक है तो उनको पता होना चाहिए कि आप क्या-क्या चीजे चेंज कर सकते हैं क्योंक अब आपको समझ में आ गया होगा कि आपको केवल और केवल सुधार करना है ना की हेल फेल तो फरजी वाड़ा लोग तो वैसे पर पकड़े जाएंगे नया डॉक्मेंट्स जैसे अप्लोड करेंगे जो खरीद रहे हैं सीटेट हो चाहें डेलेड हो चाहें जाती हो चाहें कोई बदलाव नहीं हुआ आपने 10 के जगह पे 10 कर दिया तो ऐसे लोग तो ओरीजनल है फरजी वाड़ा कौन है जिनका सीरियल नंबर अलग है डॉक्मेंट्स अलग हो गया इंदम ठीक है नया डॉक्मेंट्स बन वाली है तो एक चीज यहार एक एफिडेविट सबत और क् करें देखिए जैसे कि माल लीजे अभी भी मैं चीज बता रहे हूं कि अगर बहुत ही ब्लंडर हुआ है नेम में चाहे फादर नेम हो चाहे डियो भी हो कोल भी डॉक्मेंट्स है ब्लंडर ठीक है मिस्टेक्स हुई है तो आप उसके लिए अपना सपत पत्र सपत पत्र बन सब्सक्राइब सेलlaf गणा और सप्रद करें सब्सक्राइब करें हैं करना तोकुन दिखा सकते हैं एक सेैब कोई दिककत नशही करहें कि इसे वे गड़ां मेंिन नहीं मिलगा बिसिकली आपको सुधार क्या करना है वो ध्यान से सुननों कल भी मैंने बताये था बढ़ ट्वीट करने के बास में दुबार आपको बता रही हूं सिंपल सी बात है 10th हो 12th हो graduation हो सीटेट हो ठीक है graduation हो गया आपका आपका सीटेट हो गया आपका डीलेड हो गया आपका जाती ठीक है निवास आए तो अगर आपने 10th के जगह पे किसी और का तो क्या सर्टिफिकेट अपलोड करें तो जी नहीं देखिया बेसिकली अगर कुछ हेरा फेरी हो गई है कि 10th 12th में बदल गया है तो ही करो हो अगर आपने already जो डॉक्मेंट सहीं कियें न आपने माक सीट भरा है माक सीट से भी कोई तुकत नहीं होगी ठीक में तो जो आपने past में जो चीजेव आपकी सहीं है उसको बिल्कुल भी तो आप लोग आप लुड़ बन्वाय नगा है तो तो इक ऊपने न यहां तो थीक है अगर अगर ऐसी कोई गलती है मालिज यह तो बहुत से लोग अपलाई किये थे उनका नीम हो जाए ंगरए जाए सीटेट में अब आपके पास नए डोड़ेट आ गया है, तो आप upload कर सकते हैं, upload कर दीजेगा, बट याद रहे, पुराना वाला document जो अपने application form में upload किया था, साथ में नया वाला, ये दोनों आपको अपने साथ ले कर जाना है, document verification के समय में, ताकि आप उनको दिखा सके कि पहले मेरे documents में गलती थी, मैंने इसको सुधार कर अब मैंने जो नया documents ये upload किया, ये मेरे सामने है, ठीक है, तो ऐसे लोगों को बाहर नहीं किया जाएगा, क्योंकि आप को सुधार करने का मौका जब BPC दे लिए, तो ऑब्यस ही बात है, आप अपने नाम अगरा तो सुधार करवाएंगे ही, सेम ऐसी अधार काड में अपलोड करेंगे, तो सीधे बाहर हो जाएंगे, कुल मिलाकर मैं यही बोलना चाहूंगी, कि अगर आपके फॉर्म में पहले से जो भी चीज़े अपलोड की गई है, माक्सीड अपलोड हो गया है, कोई बात नहीं, चोड़ दो, बस याद रहे, हेरा फेरी हुई है, आप इस ही सुधार कीजे, नया कुछ भी अपलोड मत कर देना, कि नया डॉक्मेंट्स मेरा बन चुका है, जाती वाला पहले नहीं बन पाया था, आरक्षण वाला नहीं बन पाया था, चलो डेलेट वाला डॉक्मेंट बन वाली आ है, सीटेट याज़े, ऐसे लोग जो भी अप अप्लोड किया है नाम बगर में गलती है सपत पत्र बनवा के लेकर चले जाना ठीक है अचा कुमारी से बहुत कोशन आ रहा है कि कुमारी हमारे पहले था और किसे दॉकमेंट्स में कुमारी नहीं है तो कुमारी से ज्यादा कोई फरक नहीं पड़ता है ठीक है यह आपका जिनके डॉकमेंट्स एकदम ही अपोजिच होंगे जिन्होंने फरजी तरीके से फेक डॉकमेंट्स बनवाए होंगे ऐसे लोगों को बहर किया जाएगा बाकि छोटी मोटी मिस्टेक्स होती है जैसे कि नाम बगर में है इस पेस आगया है तो सब पत्र बनवा लेना उससे तो याद रखें आपको सुधार क्या करना है केवल बदलना है बदलने का सेंस की 10 के जगा पे 10 12 के जगा पे 12 फरजी वड़ा तरीके से डिलेट सीट के जो माक्सित लगाएंगे वो सीधे पकड़े जाएंगे ठीक है वैसे और एक चीज़ याद रखो जितनी चीजे सुध अपने पॉपी में नोट लिख लो और जब आप डीवी की समय पी जाएंगे तो आपको न्यू जो अभी अप्लोड कर रहे और ओल्ड ये दोनों डॉक्मेंट्स अपने साथ लेकर जाना है उनको दिखाने के लिए ठीक है सारे डॉक्मेंट्स आपके डीवी की समय में प्र डॉक्मेंट्स भी क्लिक करके देख लीजेगा कि आपने सही तरीके से अप्लोड किया है यानि प्लीज चानल को लाइक शेयर सब्सक्राब कर दीजेगा आपको ऐसी अप्डेट मिलता है मिलता है नेक्स क्लास में थैंक्स पो वाचिंग